नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस YouTube चैनल इट सुमित कुमार की एक और नई वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाटा टियागो के इंजन के बारे में अब आप सभी को पता होगा कि टाटा टियागो ने 2020 में एक पूर में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो सबसे पहले मैं इसका बॉनट ओपन कर लूँ तो जैसा कि आप सभी को पता होगा इसकी बिल्ड क्वालिटी काफी अच्छी है बॉनट ओपन करने में काफी अच्छा सा दम लगता है और एक हाथ से भी मतलब हो तो जाता ह अगली चीज़ अगर मैं इसके इंजन को आपको दिखाँ तो इसमें 1.2 लीटर का रेवो ट्रोन थ्री सिलिंडर इंजन आता है अब थ्री सिलिंडर इंजन होने के कारण इसमें पावर कैसी क्या है वह सारी बात हम इस वीडियो में अभी करने वाले है अगर आप देखें है तो इसमें इंजन और इसके बॉनट की बीच में जो इस पेस है जो अच्छा 5-4 दिया गया है और उस कारण क्या होता है कि जब भी आपकी गाड़ी सामने से इंप्पेक्ट होती है और कुछ होती है यह इंजन की प्लेस्मेंट कुछ जो bonnet दिख रहा है यहाँ पर black color की padding देखने को मिलेगी उस कारण जो यह जो bonnet है engine की heat से heat नहीं होता है गरम नहीं होता है और साथी साथ इसमें noise insulation भी काफी अच्छा बढ़ता है लेकिन पुरानी वाली टियागों में ऐसा नहीं है जब यह गाड़ी 70-90 की speed पर cruise कर रही होती है उस समय क्या होता है कि थोड़ा सा जो पेट्रोल इंजन की feel है वह अंदर नहीं आप मतलब कि उस समय ऐसा लगता नहीं है कि यह एक पेट्रोल इंजन है बाकी अगर मैं इस इंजन के सबसे पहले vibration और noise की बात करूं तो केबिन में अगर आप start करेंगे तो आपको starting में ही आपको सामने की तरफ अगर आप देखेंगे तो बपा की मूर्ती में भी vibration यहां पर देखने को मिल रहा है कुल मिला के और यदि मैं शांती से अगर यह यहां पर भी वाइब्रेशन देखने को मिलता और अभी जो इसके आर्पीम है वह 8000 के आसपास है वह जैसे ही मैं थोड़ा सा आर्पीम बढ़ाता हूं 2000 के आसपास तो इसमें वाइब्रेशन कम हो जाती है तो एक यह चीज़े बाकी अगर क्लेश आपको बताओं तो आसपास जब इसे चला लेंगे तो थोड़ा सा लगेगा कि थकान महसूस होगी लेकिन अच्छा है इतना जादा भी मतलब की नहीं है आपका काम अच्छा वासा इसमें चल जाएगा तो इसकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन अगर आप इसके इंजन अभी जो स्ट अगर मेरे केमरा में स्टेबलाइजेशन ना होता तो आपको समझ में आता कि इंजन कितना हिल रहा है और जो नई वाली टिया को है उसमें इसकी प्लेस्मेंट में इसके वाइब्रेशन में थोड़ा सा चेंज किया गया है वो गाड़ी काफी अच्छी ऑप्टिमाइज होक ठीचें बॉर टिकए और बागी चलाने में इसकी बात करूँ तो इस इंजन में आपको दो मोड में देखने मील प्लावर स्मूटनेज नहीं है ना पावर सुटी मोड विए आप फेल थी इंजन के कारण है तो उससाब से में मैलेज इसमें मैं बात करूं तो मेरे को उस गाड़ी नेर रफ-יCU हुश्डी ते सitted करूं तो आप विश्वास नहीं करेंगे लेकिन एक बार मैंने लगबख सो किलोमेटर के आसपास क्रूज किया था और इसमें फीचर आता है इंस्टेंटेनियस फ्यूल एकोनोमी करके जब आपके गाड़ी में अच्छा-कासा पेट्रोल लेता है तीन-चार बार यहां पर श निकाला है सो हाइस माइलेज और लोइस माइलेज मेरा जहां तक मानना है कि पूरा-पूरा ड्राइवर के उपर डिपेंड है लेकिन जो माइलेज कंपनी क्लेम करती है 24 की उसके आसपास यह आराम से दे देती है 18 से लेकर 22 किलोमीटर का माइलेज अगर आप नॉर्मल कंड चाला रहें और यदि आपने इको मोड इसमें इनेबल कर दिया तो भाई इको मोड आपका सत्यानास कर देगा माइलेज का कोई इको मोड को इकोनोमी आपको देखने को नहीं मिलेगी और उल्टा जितना नॉर्मल में गाड़ी तेल पीती है उससे जाद ही पी जाएगी इक इको मोड का इस्तेमाल करने का तरीका यह है कि सिटी मोड में जब एक बार आप अच्छी खासे स्पीड अचीव कर लें मतलब कि अगर जैसे आपको लंबा जाना है सो किलोमीटर दो सो किलोमीटर तो आप 80-90 के असपास स्पीड अचीव कर लें और उसके बाद आप उस पावर लगानी नहीं पड़ती हालांकि जो नई टियागो आई यह उसमें इको मोड टोटली रिमूब कर दिया गया और उसके इसीव को इतना ज्यादा स्टेबलाइज कर दिया गया है या ऑप्टीमाइज में बोलू तो वह अपने आप से कर लेता है कि अब कौन से मोड मे क्या गाड़ी चल रही है कहां पर कितना क्लच ब्रेक यूज हो रहा है उसे आप से गाड़ी को कितना तिल देना है तो यह एक अच्छी चीज है बाकी इंसान के दिमाग से बढ़के तो है नहीं कुछ लोगों के लिए यह अच्छा है कुछ लोगों के लिए बुरा है तो को हर व्यक्ति के अपनी मानसिक्ता पर डिपेंड करता है बाकी मुझे तो परसनली अच्छा लगता है कि इको मोड मेरी गाड़ी में है और मैं अपने मन मुताबिक इसका यूज कर सकता हूं मुझे किसी मशीन पर डिपेंड रहने के आवशकता नहीं है बाकी यदि में गि करना या नए ड्राइवर्स हैं तो आप मतलब की हजार बारा सो के अर्पीम तक भी अगर पंद पांचवा गयर में आपको हैं तो हलंकि गाड़ी शोग करेगी यहां पर की बाई डाउन कर लो लेकिन फिर भी गाड़ी आराम से चला लेगी खीत लेगी तो गियर रेश्यू तो कमेंट बॉक्स में बताईए और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तब भी आप कमेंट कर सकते हैं बाकी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और सब्सक्राइब कर लिजिए इस चैनल को टाटा टियागो ड्राइविंग ऑटो मुबाइल इन सारे कंटेंट से रिलेटेड वीडियो के लिए मिलूंगा आप से अगले वाली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद जैन